हेलो दोस्तों, मैं हूं नीरज देवड़ा और आप देख रहे हैं हमारा चैनल PARAG BOUTIQUE।
देखिए दोस्तों, आपने पिको मशीन से पिको होते देखा है, सिलाई होते देखा है। क्या पिको मशीन से कांच करते हुए किसी को देखा है? अगर नहीं देखा है तो आज आप देख सकते हैं। देखिए पिको मशीन बहुत हमारे काम की मशीन है। इससे आप कांच किस प्रकार से करेंगे। देखिए ये मशीन, ये वाली जो उंगली है हमारी, ये ब्लाउज़ के कांच के लिए है। ये वाली जो उंगली है हमारी, ये हमारे शर्ट के कांच के लिए है। और अंगूठा हमारे किस लिए है? ये हमारे सफारी के कांच के लिए। और देखिए इसकी सेटिंग कैसे करेंगे और हम कांच कैसे कर सकते हैं। ये देखिए सबसे पहले मैं चीटी उंगली रखता हूँ यहाँ पर और इसके दोनों तरफ लगाता हूँ एक एक निशान। ये हो जाएगा हमारे ब्लाउज़ का कांच, ठीक है। अब इसी प्रकार से थोड़ा बड़ा कांच चाहिए तो ऐसे बड़ी उंगली रख लीजिए और ये बना लीजिए आप शर्ट का कांच, ठीक है। और ऐसे अंगूठा रखिए, यहाँ पर दोनों तरफ निशान लगाइए तो ये क्या हो जाएगा हमारे सफारी वाला कांच। तो दोस्तों ये चीज़ें आपको सीखना है आज। तीनों कांच मैं आपको करके बताने वाला हूँ, कटिंग करके भी बताऊंगा और कैसे होगा कांच ये भी देखिए। देखिए ये पिको मशीन का हैम्बर है, इसे मैंने यहाँ से खोल दिया है और लगा दिया है मैंने इस प्रकार का एक हैम्बर जो पिको मशीन के साथ आपको मिलता है सिलाई के लिए। तो ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। और दोस्तों ऐसे नए नए वीडियो, नए नए टॉपिक के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों अब इन तीनों हैम्बर, दोनों हैम्बरों को मैं रखता हूँ अलग और मैं आपको बताता हूँ कि इसकी सेटिंग कैसे करेंगे। अभी मैं यहाँ पर रखता हूँ इस हैम्बर को, जो हमारा ये निशान है ना, इस निशान की जगह पर। अब करते हैं मशीन की सेटिंग कि हमें कांच के लिए मशीन की सेटिंग कैसे करना है। ये देखिए, यदि हम कांच कर रहे हैं तो हमें क्या करना है, इस हैम्बर को, ये जो देख रहे हैं ना, ये, ये जीरो पर है, तो इसे हमें कहाँ ले जाना है, ले जाना है हमें दो पर, ठीक है। चलिए डेढ़ पर रख लेते हैं। ये यहाँ पर डेढ़ पर दिख रहा है, बीचों बीच इसे हम ऐसे रख लेते हैं, ठीक है। कांच दो पर भी हो सकता है और डेढ़ पर भी। तो जो हम पहला कांच कर रहे हैं ब्लाउज के लिए, ये हम करेंगे डेढ़ पर। अब देखिए ये जो है ना, यहाँ पर जो Silai Machine के लिए हम ऊपर नीचे करते हैं, तो इसको देखिए यहाँ से यहाँ पर देख रहे हैं, तो इसका जो सेंटर होता है ना, सेंटर से थोड़ा सा ऊपर, यानी हमें रखना है इसे एक पर। यहाँ पर निशान है, आंकड़े हैं एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पर एक पर रखना है हमें। आपको शायद इस हैम्बर का दिख नहीं रहा होगा, लेकिन यहाँ पर एक लिखा रहता है, उस पर रखना है। अब देखते हैं हम कि इस पिको मशीन से हम कांच कैसे करेंगे। अब देखिए ये जो निशान है ना, इसका और इसका, ये मैंने देखिए इसी प्रकार से दोनों निशान लगाए हैं। यदि आप जब नए नए सीख रहे हैं तो इन निशानों की ज़रूरत पड़ेगी आपको, अन्यथा आपको इन निशानों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए यहाँ से मैं शुरू करता हूँ, पहले ऐसे एक और एक टाका इस तरफ, ठीक है, एक इधर और एक टाका इस तरफ, ठीक है। यहाँ रखूँगा मैं हाथ, यहाँ रखा मैंने हाथ, और इस हाथ को हमें ऐसे रखना है, ठीक है। और इस मशीन को क्या करेंगे, हम चलाएंगे इस प्रकार से।
ये हमने टाका रख लिया, ठीक है। अब देखिए इस तरफ पलटाएंगे। अब आपको दिख रहा है कि हमारा ये टाका थोड़ा सा दूर दूर हो रहा है, तो आप इस निशान को थोड़ा सा और ऐसे नीचे कर लेंगे, ठीक है। अब ये टाका हो जाएगा हमारा बिल्कुल पास पास। तो अब चलाऊँ मैं और इसको देखो, ये चला दिया मैंने कांच का निशान, ठीक है, आपको दिख रहा है। इस तरफ फिर चला देंगे हम ऐसे और ऐसे, और इस तरफ से फिर से। अब इसकी टाकी अगर आपको मारना है तो इस चीज़ को आप क्या उठाएंगे, चार तक, ठीक है। देखिए मैं टाकी बांध रहा हूँ, आप ज़रूर इसको देख लीजिए। ये टाकी हमने टाकी भी बांध दी यहाँ पर, और देखिए कांच भी हमारा हो गया है। इस कांच को मैं आपको काट के भी बताऊंगा कि किस प्रकार से इसे काटा जाता है। अब हम इसे यहाँ लाएंगे, ठीक है। यदि आपको कांच नहीं आता है और आपके पास पिको मशीन है तो ये बहुत ही आसान तरीका है कांच करने का। इसे फिर चलाते हैं यहाँ पर, ये चलाया मैंने और ऐसे घुमाऊंगा और यहीं से और इसे बांध दूंगा मैं इसे टाकी, ठीक है। ये टाकी भी बन गई मेरी और ये कांच भी बन गया है, ठीक है। पिको मशीन से कांच करने का ये सबसे बेस्ट तरीका है। और देखिए अब ये हम बनाएंगे सफारी वाला कांच, तो इसे भी चलने देते हैं। ये कांच मैंने बना दिया सफारी के लिए, थोड़ा लंबा कांच है ये। और यहाँ पर टाकी बांध देंगे हम पहले और फिर आगे बढ़ा देंगे। ये देखिए इस तरफ टाकी भी बन गई है और यहाँ पर भी टाकी बन गई है। अब इन कांचों को हम काट के देखते हैं। और काटने पर कभी आपके पास, जैसे आप नए नए कांच कर रहे हैं और काटने पर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसका सॉल्यूशन हम कैसे निकालेंगे इसी वीडियो में आप देख लीजिए आज ही। देखिए अब मैं क्या करता हूँ, इन कांचों को कटिंग करता हूँ। ऐसे डबल रखेंगे हम ऐसे, और इस कांच को यहाँ से काट लेंगे। देखिए मैंने ज़रा सा कांच काटा हुआ है, ऐसे ही काटेंगे आप भी। और इसे ऐसे पलटा लेंगे और जो बीच की जगह है ना वहीं पर थोड़ा सा ऐसे लगा देंगे, ठीक है। और इस तरफ भी आप ऐसे ही कांच को काटेंगे, ठीक है, ताकि अपने कांच का धागा नहीं कटे, है ना। और ये जो धागे थोड़े बहुत निकल रहे हैं इन्हें ऐसे छटिंग कर लेंगे। ये देखिए है कांच की नहीं, बिल्कुल पिको मशीन से आप कांच कर सकते हैं। अब ये दूसरा जो कांच है हमारा, ये सफारी वाला है। अब यहाँ पर मुझे एक प्रॉब्लम दिख रही है, तो आप इसे अभी देख लीजिए। कांच भी हमने काट लिया, ये सफारी वाला कांच है और ये देखिए ये पिको वाला।
ये कांच है हमारे ब्लाउज़ का, इसे भी हम ऐसे छांट लेते हैं। ये देखिए ये कट गया है। आपको जितना कांच लगता है उतना आप छांट सकते हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों, ये हमारे Pico machine se Kanch करने का तरीका यदि आपको पसंद आया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे नए नए वीडियो और नए नए आइडिया मेरे चैनल पर आपको सिलाई मशीन के आते रहते हैं। दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। THANKS FOR WATCHING.